इसमें आपको रात को कोई चीज़ लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आपकी स्किन ड्राई नहीं होगी, ऑयल भी बैलेंस होगा। तो ये आज की हमारी रेमेडी जो है वो छोटे यंग बच्चे बच्चियों के लिए है, ज़रूर इस्तेमाल करवाइए और उनको केमिकल से बचाइए और उनके स्किन को फ्रेश और वैसे मासूम प्यारा सा रहने दीजिए जैसे अल्लाह ताला ने उनको बना के भेजा है। अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद है तमाम लोग खैरियत से होंगे, खुश होंगे और हमेशा की तरह खूबसूरत होंगे। ऐसे ही रहिए। जब हम खूबसूरती की बात करते हैं, बहुत सारे ट्रीटमेंट्स आ गए हैं, बहुत सारी चीज़ें आ गई हैं और हर बच्ची, मैं बच्चे बच्चे दोनों की बात करूँगी, लेकिन ख़ासकर बच्चियों का शौक़ होता है कि अब हम भी सब कुछ इस्तेमाल करें, हमारी स्किन भी ऐसी हो जाए, हमारा रंग भी ऐसा हो जाए। बट होता क्या है, हर चीज़ की एक एज लिमिट होती है या उसको स्टार्ट करने का टाइम होता है। ऐसा नहीं है कि सारे ट्रीटमेंट्स या सारे प्रोडक्ट्स किसी भी एज में स्टार्ट कर दी जाएँ। जो टीन एज होती है उसकी खूबसूरती अलग होती है, उसकी मासूमियत अलग होती है, उसका ख्याल भी वैसे ही रखना चाहिए कि आगे तो ज़िंदगी पड़ी है और आपने बहुत सारी चीज़ें इस्तेमाल करनी है। वो बच्चियाँ जिनका कॉम्प्लेक्शन ख़राब हो जाता है स्कूल कॉलेज जाके और वो टीन एज में है, लाइक बिलो एटीन है, और उनको हम मना करते हैं कि किसी प्रोसीजर पे मत जाइए, कोई चीज़ ज़्यादा इस्तेमाल ना करें, अपने स्किन को ऐसे रहने दो, वो जो मासूमियत है, वो स्किन जो कहते हैं बचपना होता है चेहरे का, वो आपका ख़राब नहीं होना चाहिए। और उसको हम बहुत ज़्यादा चीज़ें करके अपने अप, अपने वक्त से पहले, उम्र से पहले जब चीज़ें इस्तेमाल की जाएँ तो वो हमारी स्किन को डैमेज करती हैं। उन तमाम बच्चियों के लिए, उन माओं के लिए भी जो चाहती हैं उनके बच्चों का बच्चों का कॉम्प्लेक्शन बेहतर हो जाए और उनकी स्किन बड़ी फ्रेश फ्लॉलेस हो जाए, ग्लोइंग हो जाए, बट उनके लिए ये वो चीज़ है जो कि नॉन केमिकल है, इसमें कोई केमिकल नहीं है, इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है और इसको किसी भी एज में, लाइक यूँ समझ लें, इसको दो साल की उम्र से लेके आप सत्रह साल की उम्र तक बड़े मज़े से लगा सकते हैं। जैसे कि अट्ठारहवें साल में तो फिर आप बहुत सारे ट्रीटमेंट इस्तेमाल कर सकते हैं, बहुत सारी चीज़ें करवा सकते हैं, बट उस वक्त तक के लिए ऐसी कौन सी चीज़ें जो उन बच्चियों के स्किन को, बच्चों की स्किन को डैमेज ना करे, उसका कोई नुकसान भी ना हो। तो ये आज का फॉर्मूला उन बच्चियों के लिए, बच्चों के लिए है। उसका फ़ायदा क्या है? Flawless skin, smooth skin, brighter skin, जो कि सबकी ख्वाहिश होती है, खासकर जब टीन एज होती है तो स्किन का कलर बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाता है, बच्चे स्कूल जा रहे होते हैं, अपने स्किन का ख्याल नहीं रख रहे होते हैं, सन ब्लॉक नहीं लगा रहे होते हैं, बच्चे लड़के क्रिकेट खेल रहे हैं, बाहर खेल रहे हैं, बच्चियों का भी यही होता है, जिसकी वजह से स्किन बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाती है, नेक काली हो जाती है, चेहरे पे धब्बे आ जाते हैं, ब्लैक हेड्स बहुत बनने लगते हैं। आ, इस इस एज में ऑयल भी बहुत होता है, जिसकी वजह से स्किन के ऊपर ब्लैक हेड्स, वाइट हेड्स बहुत बन रहे होते हैं। आपने इसके लिए करना क्या है, सबसे पहले लाल मसूर की दाल, इसका पाउडर हमें लेना है, लाइक आटा लेना है। लाल मसूर की दाल वन टीस्पून लिया आपने। इसमें हम ऐड करेंगे मुलेठी। मुलेठी जो है वाइटनिंग एजेंट है, नॉर्मली खांसी के लिए, गले के लिए इसको इस्तेमाल करते हैं, लेकिन अगर मुलेठी का अगर आप सीरम यूज़ करें, जो कि आपको रसासवदा में एम कॉलेज का आराम से मिल जाएगा, मुलेठी का एक्सट्रैक्ट यूज़ करें तो ये स्किन ब्राइटनिंग के लिए बहुत इफेक्टिव है। वन स्पून हम ये लेंगे। इसमें हम मिलाएंगे फ्रेश मिल्क। अच्छा, ये दूध हमने कच्चा लेना है। अक्सर लोग सवाल करते हैं और मैं कहती हूँ कोई मसला नहीं, जैसा दिल चाहे, लेकिन इसमें शर्त यह है कि हमें कच्चा दूध लेना है और फ्रेश मिल्क लेना है। इसमें कच्चा दूध आप इसमें ऐड करेंगे और उसको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। थोड़ा सा मिक्स ऐसे होगा। और इसका सही तरीका यह है कि इसको तीनों चीज़ों को भिगो के रख दीजिए, कम से कम दो से तीन घंटे ये भीगा रहे, इसलिए कि मसूर की दाल फूलती है तो अगर आप फ़ौरन लगाएंगे तो उसको वो रिजल्ट नहीं आएगा। अगर इतना टाइम नहीं तो कम से कम भी आपने इसको आधे घंटे ज़रूर भिगो के रखना है, तो अच्छी तरह से ये फूल के नरम हो जाएगी और क्रीमी पेस्ट बन जाएगा इसका। ये स्क्रब नहीं रहेगा, क्रीमी पेस्ट बनेगा। आपने मुलैठी और मसूर की दाल दोनों को बहुत बारीक पीसना है, बहुत बारीक आप पीस के रखेंगे ताकि बिल्कुल फाइन पाउडर हो। ये देखें, ये आपका पेस्ट तैयार हो गया है और इसका पाउडर बना के रख लेंगे। जब भी लगाना हो आपने थोड़ा सा निकालना है कच्चा दूध, घर में नॉर्मली मिल्क आता है तो आपने कच्चा दूध इसमें ऐड करके थोड़ी देर भिगोना है और फिर ये जो है आपने लगाना है। अच्छा, इसका सही टाइम क्या है लगाने का? आ, दिन भर बच्चे मसरूफ़ होते हैं, बच्चे बच्चे रात को सोने से पहले आप इसको लगा लें, फेस वॉश कीजिए, फेस वॉश करने के बाद ड्राई कीजिए। इसके बाद आपने ये लेना है, इसको आपने एज अ मास्क लगाना है, पूरा लगा के पहले इसको एज अ मास्क लगा के छोड़ देंगे दस मिनट के लिए। टेन मिनट्स के लिए आप इसको ऐसे छोड़ देंगे पूरे फेस पे, इसको नेक पे, जो जो एरिया है इसके बच्चे लड़के खासकर शॉर्ट्स पहनते हैं तो उनके पैर बहुत ख़राब हो जाते हैं, तो उसके ऊपर भी आपने एज अ मास्क लगा के इसको छोड़ देना है। टेन मिनट्स के बाद जो है आपने इसको हल्का हल्का से मसाज करना है, थोड़ा ड्राई हो जाएगा, हल्का हल्का मसाज करते हुए बहुत ही स्विफ्टली आपने इसको मसाज करना है और उसको पूरा मसाज करते हुए सारा उतार के और फिर इसको ठंडे पानी से वॉश कर लेंगे। इसमें कोई आपने सोप नहीं लगाना है, सिर्फ प्लेन वाटर से आपने वॉश करना है। ठंडे पानी से वॉश करके इसको छोड़ देंगे और फिर जो है इसमें आपको रात को कोई चीज़ लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आपकी स्किन ड्राई नहीं होगी, ऑयल भी बैलेंस होगा। और ये आपने रात को लगा के इसको वॉश करके सिर्फ प्लेन वाटर से वॉश करके छोड़ देंगे। सुबह उठ के जो अपना नॉर्मल रूटीन वॉश करते हैं वो करेंगे और उसके बाद सनस्क्रीन लाजमी लगाएंगे। जैसे भी स्किन है उसके हिसाब से आपने जेल फॉर्म में लेना है, क्रीमी फॉर्म में लेना है, लेकिन आपने सनस्क्रीन लगाना है। ये आपने रेगुलर बेसिस पे करना है। अगर कलर बहुत ज़्यादा ख़राब हो गया तो कम से कम आप इसको पंद्रह से बीस दिन रेगुलर बेसिस पे कीजिए, फिर उसके बाद हफ्ते में दो बार इसको इस्तेमाल कीजिए। और अगर आप चाहते हैं कि स्किन आपकी ख़राब ना हो तो बच्चे बच्चियों के लिए बना के रखें और हफ्ते में दो बार इसको लाजमी इस्तेमाल करें। और जब से स्कूल का टाइम शुरू हो चुका है तो इसको ऑल्टरनेट डेज़ में यानी हफ्ते में तीन बार इसको इस्तेमाल करना शुरू कर दें तो उनकी स्किन ख़राब नहीं होगी, स्किन भी फ्रेश रहेगी। अगर दाने निकलते हैं वो भी ड्राई हो जाएंगे, पोर्स को भी ओपन होने नहीं देगा, ऑयल भी बैलेंस रहेगा और सबसे बढ़ के कॉम्प्लेक्शन ख़राब नहीं होगा। तो ये आज की हमारी रेमेडी जो है वो छोटे यंग बच्चे बच्चियों के लिए है, ज़रूर इस्तेमाल करवाइए और उनको केमिकल से बचाइए और उनके स्किन को फ्रेश और वैसे मासूम प्यारा सा रहने दीजिए जैसे अल्लाह ताला ने उनको बना के भेजा। इसके साथ ही इजाज़त दीजिए, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, खुश रहिए, खुश रहने दें। अल्लाह हाफिज़।